नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है, सींग हटाने की रासायनिक विधि में किस रसायन का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है caustic potash, sodium chloride, potassium permanganate या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सींग हटाने की रासायनिक विधि में कास्टिक पोटास का उपयोग किया जाता है, यानी कि KOH, caustic potash को KOH भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु पहचान का तरीका जिसमें खुर टैगिंग किस पशु के लिए काम में लिया जाता है? ऑप्शन है घोड़ा, गाय, भैंस या भेड़। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, खुर टैगिंग के लिए घोड़ा पशु में काम में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरोही निम्नलिखित में से किस पशु की एक नस्ल है? ऑप्शन है बकरी, भेड़, गाय या भैंस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सिरोही वो बकरी की नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुअर में थनों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है चौदह, बारह, दस या आठ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सुअर में थनों की संख्या चौदह होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरसीम चारे में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है सोलह, बीस, चौबीस या अट्ठाईस। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बरसीम चारे में गुणसूत्रों की संख्या सोलह होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से साइलेज बनाने की क्रिया है। साइलेज क्या होता है? चारा होता है ना, तो साइलेज चारा बनाने की क्रिया है। ऑप्शन है साइलोइग, इंसाइलिन, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों ही साइलेज चारा बनाने की क्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्गी में चेचक रोग में कितने दिन बाद त्वचा सूखकर गिरने लगती है? ऑप्शन तीन से चार दिन, छः से सात दिन, आठ से दस दिन या बारह से पंद्रह दिन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मुर्गी में चेचक रोग में तीन से चार दिन के बाद त्वचा वो सूखकर गिरने लग जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मृदुरेचक का उदाहरण है। ऑप्शन है अरंडी का तेल, इसबगोल, लकड़ी का तेल या नीला थोथा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मृदुरेचक वो अरंडी का तेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का भारत में ऊन उत्पादन में कौन सा स्थान है?
ऑप्शन है पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान का भारत में ऊन उत्पादन में पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भैंस के लिए आवश्यक खुला आवास कितना होना चाहिए? ऑप्शन है 80 से 100 वर्ग मीटर, 120 से 140 वर्ग फीट, 180 से 200 वर्ग फीट या 250 से 270 वर्ग फीट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भैंस के लिए आवश्यक खुला स्थान 80 से 100 वर्ग फीट तक होना चाहिए। अब दोस्तों ऐसा नहीं है कि हम तो भाई खेत में मानते नहीं, भाई ऐसा नहीं है, जो पुस्तकीय ज्ञान है ना वही आपको एग्जाम में करके आना है। ऐसा नहीं होता कि हाँ भाई हम तो एकदम से खेत में खुले में मानते हैं ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोरसेट व रेम्बुले निम्न में से किस पशु की एक नस्ल है? ऑप्शन है गाय, भैंस, भेड़ या सुअर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, डोरसेट व रेम्बुले दोनों भेड़ की नस्लें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि के घर सकल घरेलू उत्पादन में पशुपालन का योगदान कितना प्रतिशत है? ऑप्शन है 27%, 18%, 11% या 35%। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि के घरेलू सकल उत्पादन में इसका योगदान 27% है। किसका? पशुधन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बीकानेर, अजमेर, बाड़मेर या नागौर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, केंद्रीय ऊन विश्लेषण प्रयोगशाला बीकानेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिबरसा रोग निम्न में से किस पशु में होता है? ऑप्शन है भेड़, बकरी, ऊंट या सुअर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तिबरसा रोग ऊंट में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट की किस नस्ल को तैराकी ऊंट के रूप में भी जाना जाता है? ऑप्शन है खराई, जैसलमेरी, बीकानेरी या गोमट। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, खराई नस्ल के ऊंट को तैराकी ऊंट के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से hope and million job programme शुरू किया गया है। ऑप्शन है अंडों के विपणन हेतु, मांस के विपणन हेतु, ऊन के विपणन हेतु या हड्डियों के विपणन हेतु। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, hope and million job programme अंडों के विपणन हेतु शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोही नस्ल की बकरियों से सर्वाधिक किसका उत्पादन किया जाता है? ऑप्शन है दूध, मांस, ऊन या वसा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, लोही नस्ल की बकरियों से सर्वाधिक मात्रा में मांस का उत्पादन किया जाता है। और दोस्तों लोही नस्ल की जो बकरियां है वो जो राजस्थान के उत्तरी जिले है ना, जैसे हनुमानगढ़, गंगानगर, इन जिलों में लोही नस्ल की बकरियां पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशुओं के पेट का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? यहाँ पर बड़ा कर लेना, थोड़ा मिसप्रिंट है। ऑप्शन है रुमेन, रेटिकुलम, ओमेजम या एबोमेज। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पशुओं के पेट का सबसे बड़ा भाग रुमेन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय की देसी नस्ल जिसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है। ऑप्शन है लाल सिंधी, साहिवाल, जर्सी या गिर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, गाय की ऐसी देसी नस्ल है जिसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है। कौन सी? लाल सिंधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भेड़ की नस्ल कौन सी है? ऑप्शन है सोनाड़ी, मेरिनो, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ये दोनों ही भेड़ की नस्लें हैं। कौन कौन सी? सोनाड़ी और मेरिनो दोनों भेड़ की नस्लें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाती नस्ल की गाय प्रति ब्यांत कितना लीटर दूध देती है? ऑप्शन है 800 से 1000 लीटर, 1200 से 1400 लीटर, 1600 से 1800 लीटर या 2000 से 2200 लीटर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मेवाती नस्ल की गाय प्रति ब्यांत 800 से 1000 लीटर दूध देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुर्रा भैंस में दूध में कितने प्रतिशत वसा पाई जाती है? ऑप्शन है 7%, 14%, 2% या 10%। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मुर्रा भैंस के दूध में लगभग 7% वसा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका गर्भकाल सबसे कम होता है? ऑप्शन है ऊंट, सुअर, बकरी या चूहा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, चूहे का गर्भकाल सबसे कम होता है। कितने? तो 21 दिन। 21 दिन वो चूहे का गर्भकाल सबसे कम होता है। और दोस्तों सर्वाधिक गर्भकाल की बात करें तो हाथी का गर्भकाल कितने, लगभग आप मान सकते हैं 21 माह है, 21 महीने लगभग, तो हाथी का गर्भकाल सर्वाधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंट में दांतों की संख्या कितनी पाई जाती है? ऑप्शन है 34, 44, 32 या 36। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऊंट में 34 दांत पाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। और दोस्तों आप सभी को टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर मैं आपके लिए जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स वगैरह या फिर नोट्स वगैरह आपको अवेलेबल करवा रहा हूँ, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन करके उनका अध्ययन कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।